हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है सॉल्यूशन। आज हम लेकर आए हैं बिहार सरकार शिक्षा विभाग का एक नोटिफिकेशन जिसमें D.EL.ED सत्र 2020-22 में एडमिशन की बात कही गई है। इसमें सभी डाइट, पीटीसी और बाइट कॉलेजों को लिया गया है। जैसा कि आप देख रहे हैं, विषय है सत्र 2020-22 में D.EL.ED कोर्स में नामांकन की कार्रवाई प्रारंभ करने के संबंध में। इसमें क्या किया जाएगा, जैसा कि आपको ज्ञात है कि कोविड नाइन्टीन के चलते बहुत सारी समस्याएं पैदा हुई हैं, तो जो अप्लाई किया गया था इससे पहले D.EL.ED में एडमिशन के लिए, जिसमें हज़ार रुपये के लगभग हर एक एप्लीकेशन पर लगा था, वो एप्लीकेशन को बंद कर दिया गया है, अर्थात उसको रद्द कर दिया गया है। और इसमें फिर से मार्क्स बेसिस पर मेधा सूची बनाई जाएगी, जिसमें मैट्रिक, इंटर के विषय को जोड़ा जाएगा, मार्क्स को जोड़ा जाएगा। तो D.EL.ED कोर्स में नामांकन की प्रक्रिया को इसमें शीघ्र से शीघ्र करने की बात कही गई है, जो एनसीटी के द्वारा लिया जाएगा। और D.EL.ED में कोर्स के लिए जो स्वीकृत सीट है उसी के विरुद्ध ही एडमिशन होगा, यानी कि जिसमें जितने सीट होंगे उतने ही एडमिशन होंगे और उसी पर मेधा सूची बनेगी। इसमें D.EL.ED के आप देख सकते हैं संकल्प संख्या 12, प्रशिक्षण नवासी सात दो हज़ार चार दिनांक उन्नीस छः दो हज़ार अठारह में नामांकन हेतु निर्धारित प्रावधानों में उल्लिखित निम्नलिखित संशोधन के आधार पर नामांकन की कार्रवाई की जाएगी। यानी कि दो हज़ार आठ आठ, जो दो हज़ार आठ के ही तत्वाधान में 2020 और 22 का जो एडमिशन होगा वो किया जाएगा, जिसमें जिस तरह के जो आरक्षण थे उन आरक्षणों को इसमें रखा गया है। जैसे एस सी एस टी के लिए जो आरक्षण है 5% और निःशक्त के लिए 5% छूट दी गई है अंक में। फिर 5% उर्दू अभ्यर्थियों के लिए भी रखा गया है और 10% क्षैतिज आरक्षण लागू होगा इसमें। स्वीकृत सीट का 50% जो होगा वो विज्ञान के लिए और 50 कला और वाणिज्य अभ्यर्थियों के लिए आरक्षित रहेगा। अगर स्वीकृत सीट विषम होगा तो 50% की गणना में एक पद विज्ञान को अधिक दिया जाएगा, यानी कि विज्ञान को वरीयता दी जाएगी और एक सीट विज्ञान को बढ़ जाएगा और कला वाणिज्य में एक सीट घट जाएगा। उर्दू विषय में जो नामांकन होगा उसमें सिर्फ कला और वाणिज्य के ही विषय को लिया जाएगा, उसी में आरक्षण दिया जाएगा। नामांकन में जो आरक्षण है इसी पर लागू होना है। चयन का आधार क्या है कि दसवीं और बारहवीं कक्षा में जो प्राप्तांक होंगे उन प्राप्तांकों को जोड़ करके जो प्रतिशत निकलेगा, अर्थात दोनों का प्रतिशत का जो औसत निकलेगा, उसी से मेधा सूची का निर्माण किया जाएगा और कोटिवार बनाया जाएगा, यानी कि जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, निःशक्त का भी बनेगा। और जो अधिक योग होंगे, अर्थात जिनका प्रतिशत अंक अधिक होगा, उन्हीं को प्राथमिकता दी जाएगी। अगर ऐसा हो कि दो व्यक्ति को एक ही अंक आए तो जिनका नाम अल्फ़ाबेट में पहले होगा उन्हीं को प्राथमिकता दी जाएगी। उर्दू अभ्यर्थियों के लिए क्या है? उर्दू अभ्यर्थियों के लिए है कि सबसे पहले मौलवी जो होंगे मदरसा बोर्ड से, मौलवी का ये जो योग्यता लिए हुए होंगे उनको प्राथमिकता दी जाएगी। उसके बाद उर्दू विषय रखने वाले को, उसके बाद अहिंदी भाषी के साथ जो उर्दू रखे हैं उनको। उम्र सीमा क्या है? न्यूनतम उम्र सीमा जो होगी 2020-22 के नामांकन में 2020 के जनवरी माह में पहली तारीख को उनका उम्र 17 वर्ष होना चाहिए कम से कम। अधिकतम उम्र सीमा तय नहीं की गई है। हालांकि आप जान रहे हैं कि 50 वर्ष से अधिक जो कर्मचारी होंगे उन्हें सेवानिवृत्ति दी जा रही है। समय के अभाव में 2020 और 22 में ऑनलाइन आवेदन के लिए जो निदेशालय द्वारा सभी राजकीय शिक्षक प्रशिक्षण संस्थानों के लिए एक ही विज्ञापन प्रकाशित की जा रही है। अलग-अलग से कोई इसके लिए विज्ञापन नहीं दी जाएगी, जैसा कि यहाँ कहा जा रहा है। सभी प्राचार्य क्या करेंगे, अपने अपने वेबसाइट पर पहले के जैसे ही ऑनलाइन नामांकन के लिए आवेदन लेंगे और निर्धारित शुल्क भी अदा करवाएंगे, मतलब निर्धारित शुल्क जो होगा उसे लेंगे। D.EL.ED कोर्स में नामांकन है तो सभी आवेदन की एक समेकित मेधा सूची बनी जाएगी, बनाई जाएगी और आरक्षण के कोटि के अभ्यर्थियों के लिए निम्नानुसार, निम्नानुसार, नियमानुसार कोटिवार मेधा सूची तैयार करके प्रकाशित की जाएगी।
इसमें आप देख सकते हैं कैलेंडर भी दिया हुआ है कि आवेदन प्राप्त करने की प्रारंभ तिथि जो है इक्कीस बारह दो हज़ार बीस से है। आवेदन प्राप्त करने की अंतिम तिथि चार एक दो हज़ार इक्कीस है। मेधा सूची का निर्माण जो है ग्यारह एक दो हज़ार इक्कीस को किया जाएगा। और इसमें एक बात कही गई है कि सभी प्रचार नामांकन प्रक्रिया पर इस प्रकार संचालित करेंगे कि अभ्यर्थियों को नामांकन कराने में कठिनाई नहीं हो तथा संस्थान महाविद्यालय में स्वीकृत सीटों के विरुद्ध पंचानवे प्रतिशत से कम नामांकन नहीं हो, यानी सौ में पंचानवे एडमिशन होना आवश्यक है इसके लिए। इसके बाद आप देख सकते हैं मेधा सूची का जब प्रकाशन हो जाएगा तेरह एक दो हज़ार इक्कीस तक और उसको वेबसाइट पर डाल दिया जाएगा, सूचना पट पर भी रहेगा हर कॉलेज में, यानी हर आप चाहें तो एक एक कॉलेज पर आप एप्लीकेशन डाल सकते हैं। जितने भी अधिक कॉलेज होंगे आपके चांसेस बढ़ेंगे। मेधा सूची पर अभ्यर्थियों द्वारा आपत्ति, अगर आपको कोई आपत्ति है तो बीस एक दो हज़ार इक्कीस तक आप उस आपत्ति को कर दें और उस आपत्ति का निराकरण सत्ताईस एक दो हज़ार इक्कीस तक वह कॉलेज कर लेगा। फिर उनतीस एक दो हज़ार इक्कीस तक ईमेल पर अनिवार्य रूप से दूरभाष पर अतिरिक्त रूप में नामांकन हेतु सूचना प्रेषित किया जाएगा। नामांकन जो होगा प्रथम सूची, उसके बाद प्रतीक्षा सूची, दोनों के आधार पर होगा पंद्रह दो दो हज़ार इक्कीस तक। नामांकन प्रक्रिया जो होगी वो बंद कर दी जाएगी सोलह दो दो हज़ार इक्कीस तक। कक्षा संचालन की तैयारियाँ जो हैं सत्रह दो दो हज़ार इक्कीस से अठारह दो दो हज़ार इक्कीस तक कर लिया जाएगा। उसके बाद फेस टू फेस या ऑनलाइन मोड में उन्नीस दो दो हज़ार इक्कीस शुक्रवार को कक्षा का संचालन शुरू किया जाएगा। इस तरह से आप देख सकते हैं कि ज्ञापांक बारह प्रशिक्षण एक दो हज़ार सोलह तीन सौ पंद्रह के आधार पर दिनांक सोलह बारह दो हज़ार बीस के आधार पर आपको एडमिशन के लिए आवेदन लिया जा रहा है। तो आप इंतज़ार ना करें और जल्द से जल्द ज़्यादा से ज़्यादा कॉलेजों पर अप्लाई करें और अपना सीट रिज़र्व कर लें। अगर हमारा चैनल आपको पसंद आता हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें। धन्यवाद।